हेलो दोस्तों, Let's play Barbie के एक और नए कहानी में आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है।
चलो स्वीटी, मैंने तुम्हें पार्टी के लिए तैयार कर दिया है। अरे वाह, तुम तो बहुत ही सुंदर दिख रही हो। वैसे स्वीटी, तुमने अपने सारे दोस्तों को पार्टी में इनवाइट किया है ना? किसी को भूल तो नहीं गई हो? सब आ रहे हैं ना? अरे हाँ मम्मी, सब आ रहे हैं मेरी पार्टी में, आज बहुत ही मज़ा आएगा, मेरे सारे दोस्त आ रहे हैं। और हाँ, आज तो चाची मेरे लिए बहुत ही अच्छे अच्छे खाने की चीज़ें बना रही हैं, आज मेरे दोस्त खाएंगे तो वो तो एकदम खुश ही हो जाएंगे। अरे हाँ स्वीटी, आज के पार्टी में तो मज़ा आ जाएगा, तुम्हारी चाची बहुत ही अच्छे अच्छे पकवान बना रही है।
ये सब छोड़ो, अब जल्दी से जलेबी चखकर बताओ कैसी बनी है, मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी।
हाँ ठीक है मम्मी, मैं अभी चखती हूँ कैसा बना है। लेकिन चाचू कहाँ रह गए, अभी तक नहीं आए। उन्हें झूला लाना था ना, आज मैंने अपने दोस्तों से वादा किया है कि उन्हें झूला झुलाऊंगी। अरे हाँ स्वीटी, तुम चिंता मत करो, तुम्हारे चाचू लेकर आ रहे हैं झूला, वो रास्ते में ही हैं, कभी भी पहुंच सकते हैं। चलो चलो जल्दी से जलेबी खाकर बताओ कैसी बनी है, मुझे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगी। हाँ मम्मी, आप तो सही बोल रही हैं, ये तो बहुत ही टेस्टी जलेबी बनी है। अरे वाह, मेरे दोस्त खा के तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे। ठीक है स्वीटी, तुम अपने दोस्तों का इंतज़ार करो, मैं जाके पिंकी की मदद कर देती हूँ, कब से बेचारी बना रही है सब कुछ। क्या भाभी आप भी ना, मैंने सब कुछ बना लिया है, बस आप आके चख के बता दीजिए कैसा बना है। अरे वाह, आज तो स्वीटी के सारे दोस्त आने वाले हैं, मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। सारे बच्चे मेरे हाथों का खाना खाएंगे तो मेरी बहुत ही तारीफ करेंगे, ये मैं बहुत ही खुश हूँ। पिंकी, तुमने तो सारे पकवान बना लिए। अरे वाह, पेड़ा, बर्फी और भुजिया भी तुमने इतना जल्दी बना लिया। सच में पिंकी, तुम्हारा खाना बनाने में कोई जवाब नहीं, तुम बहुत ही अच्छा खाना बनाती हो। अरे वाह, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है, मुझे तो भूख लग गई। अरे हाँ भाभी, खा लेना, कम से कम स्वीटी के दोस्तों को तो आ जाने दीजिए, फिर साथ में खाएंगे। वैसे भाभी, सिद्धार्थ अभी भी झूला लेकर नहीं आए, कहाँ रह गए? तुम सही कह रही हो पिंकी, अभी सिद्धार्थ नहीं आया, पता नहीं कहाँ रह गया, बोल तो रहा था कि मैं रास्ते में हूँ। चलो कोई बात नहीं, आ जाएगा। वैसे पिंकी, आज हम भी झूला झूलेंगे, ठीक है ना? अरे हाँ भाभी, ये भी कोई कहने वाली बात है क्या, मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ झूला झूलने के लिए। बचपन में तो मैं बहुत ही झूला झूलती थी। और यहाँ पर स्वीटी के सारे फ्रेंड्स आ गए हैं। स्वीटी हम आ गए। हाँ हम आ गए। अरे स्वीटी, मुझे तो कहीं झूला दिखाई नहीं दे रहा है। तुमने तो कहा था कि हम झूला झूलेंगे, बहुत ही मजा आएगा, तुमने इसीलिए तो पार्टी दी है ना हमें। क्या हुआ? अरे हाँ तुम चिंता मत करो, हम झूला झूलेंगे, चाचू गए हैं झूला लाने के लिए। अरे हाँ चलो चलकर मिठाई खाते हैं, पता है चाची ने आज बहुत ही अच्छे अच्छे पकवान बनाए हैं। क्यों चाची, मैं सही कह रही हूँ ना? हाँ स्वीटी, तुम एकदम सही बोल रही हो, मैंने सारे बच्चों के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे पकवान बनाए हैं, काजू कतली, बर्फी और ये देखो जलेबी भी मैंने बनाई है। चलो तुम सब बैठे क्यों हो, जल्दी से टूट पड़ो खाने पर। चलो पहले मिठाइयाँ खा लो, फिर उसके बाद झूला झूलना।
अरे हाँ हाँ चलो चलो मिंकी, चलो चलो खाते हैं, बहुत ही मज़ा आएगा, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है।
हाँ हाँ चलो चलते हैं। अरे चलो चिंकी, हम भी खाते हैं, नहीं तो राहुल सारा मिठाई खा लेगा। चलो चलो हम भी चलते हैं, हम भी आ रहे हैं। अरे स्वीटी चलो चलो जल्दी चलो, देखो राहुल कितनी जल्दी जल्दी खा रहा है। और फिर यहाँ पर सारे बच्चे मज़े से बैठकर मिठाइयाँ खाने लगते हैं। अरे वाह कितना टेस्टी है।
चलो मैं बर्फ़ी खाता हूँ। अरे वाह, हम्म, बहुत ही टेस्टी है, मैंने तो इतनी अच्छी बर्फ़ी कभी नहीं खाई है। हम्म, मज़ा आ गया खा के। अरे आंटी आपने तो बहुत ही अच्छा बनाया है।
अरे हाँ स्वीटी, तुम सही बोल रही थी, तुम्हारी चाची ने बहुत ही अच्छी अच्छी मिठाई बनाई है, इतनी अच्छी मिठाई तो मैंने कभी भी नहीं खाई। अरे हाँ मिंकी, फिर खाओ ना, मैंने पार्टी इसलिए तो दी है, मज़े से खाओ। और यहाँ पर सिद्धार्थ भी आ जाता है झूला लेकर। अरे स्वीटी कहाँ हो, देखो मैं झूले लेकर आ गया हूँ, ये देखो, ये चाचू आ गए झूला लेकर। चलो चलो मैं जाके देखती हूँ।
हाँ चलो अच्छा हुआ सिद्धार्थ जी झूला लेकर आ गए, मुझे तो लगा था कि पार्टी खत्म होने के बाद ही आएंगे। <laughs>
क्या सिद्धार्थ जी आप तो बहुत ही ज़्यादा लेट आए, कहाँ रह गए थे इतनी टाइम तक?
अरे पिंकी जी क्या बताऊँ, वो रास्ता बहुत ही ज़्यादा ख़राब था, आने में बहुत ही ज़्यादा देर लग गया, क्या कर सकता हूँ, लेकिन जैसे तैसे करके देखो मैं झूला लेकर ही आ गया, बहुत ही सुंदर है। बस झूले वाले थोड़ा पैसा ज़्यादा ले लिया, चलो कोई बात नहीं, मैं इसे लगा देता हूँ।
और फिर यहाँ पर सारे बच्चे मज़े से झूला झूलने लगते हैं। अरे वाह स्वीटी, तुम्हारे चाचू तो बहुत ही अच्छा झूला लेकर आए, कितना मजा आ रहा है ये। अरे हाँ बहुत ही मजा आ रहा है। <laughs> मुझे और से झूला झूलना है, और जोर से। नहीं स्वीटी ज़्यादा जोर से मत झूलो, नहीं तो तुम्हें चोट लग जाएगी, गिर जाओगी तुम झूले से। हाँ ठीक है चाची, मैं आराम से झूलूंगी। <laughs> बहुत ही ज़्यादा मजा आ रहा है, आप भी झूलना चाची।
और ये लड़कियां कब से झूल रही हैं, अब मेरी बारी है, मुझे झूलना है। रुक जाओ मैं उतारता हूँ इन सबको जाकर। चलो जाकर मिंकी को उतारता हूँ झूले से, कब से झूल रही है। मिंकी चलो तुम उतर जाओ, मेरी बारी है अब।
अरे नहीं मुझे और झूलना है, भागो तुम यहाँ से।
अरे नहीं नहीं उतरो जल्दी से, मुझे झूलना है।
अरे नहीं मुझे नहीं उतरना है, तुम जाओ यहाँ से, मुझे और भी झूलना है।
अरे तुम तो झूले से चिपक गई हो, उतरने का नाम नहीं ले रही हो, जल्दी उतरो नहीं तो मैं तुम्हें झूलने नहीं दूंगा।
अरे तुम बहुत ही गंदे हो, मैं उतरती हूँ।
अरे बच्चे तो लड़ने झगड़ने लगे। बच्चों आराम से झूलो, लड़ाई मत करो, सबका नंबर आएगा, आराम आराम से। क्या कर रहे हो तुम सब? अरे ये बच्चे भी ना।
हाँ बच्चों तुम सब लड़ाई मत करो, गंदी बात है, आराम से झूलो। चलो चलो मिंकी और स्वीटी जल्दी से उतर जाओ।
अरे बच्चे ही अभी लड़ाई करें, पता नहीं हमें कब मौका मिलेगा झूलने के लिए। अरे भाभी मुझे तो लगता है बच्चे ही सारा दिन बैठे रहेंगे झूले पे, हमें झूला झूलने का मौका ही नहीं मिलेगा। क्या करें, मैं तो बहुत ही ज़्यादा खुश थी।
तुम सही कह रही हो पिंकी, अब क्या कर सकते हैं, बच्चे हैं तो उन्हें थोड़ी ना उतार सकते हैं ज़बरदस्ती। जाने दो, मैं जा रही मिठाई खाने।
चलो मैं तब तक मिठाई खा लेती हूँ। और यहाँ पर सारे बच्चे मजे से झूला झूल रहे हैं। अरे वाह चिंकी, बहुत ही मजा आ रहा है झूला झूलने में। <laughs> अरे हाँ, बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। अरे वाह, मैं तो नहीं उतरूंगा। अरे राहुल, तुम ऐसे कैसे नहीं उतरोगे, तुम्हें उतरना पड़ेगा। चलो थोड़ा सा और झूल लो, उसके बाद हमारी बारी है। अरे वाह, कितना मजा आ रहा है। अरे वाह, झूला झूलने में तो बहुत ही मजा आता है। अरे बच्चे तो बहुत ही ज्यादा टाइम से झूल रहे हैं, चलो उतारता हूँ। बच्चों चलो उतर जाओ। अरे पिंकी जी, आपका नंबर आ गया, जाके जल्दी से बैठ जाइए, नहीं तो मौका नहीं मिलेगा आपको, जल्दी जाइए। अरे भाभी तो मिठाइयाँ ही खाने में बिजी है, भाभी जाइए आप भी। अरे हाँ आंटी, मैं उतर गया हूँ, अब आप जाके झूल लीजिए झूला, उसके बाद मुझे भी झूलना है। अरे वाह राहुल, तुम तो बहुत ही अच्छे बच्चे हो, बहुत ही आराम से उतर गए। चलिए चलिए भाभी, हम भी चलते हैं, झूल लेते हैं झूला। अरे खाली है, चलो जल्दी से जाके बैठ जाती हूँ मैं। और फिर यहाँ पर काजल और पिंकी भी झूला झूलने लगते हैं। अरे वाह पिंकी, बहुत ही मजा आ रहा ना, तभी तो बच्चे उतर नहीं रहे थे। अरे हाँ भाभी, आप सही बोल रही हैं, बहुत ही मजा आ रहा है। मुझे तो मेरे बचपन का याद आ गया। <laughs> बहुत ही अच्छा लग रहा है। अरे वाह, आराम आराम से झूलती नहीं तो मैं गिर जाऊंगी। क्या भाभी, आप तो बहुत ही जोर से झूल रही हैं, आराम से झूलें तो गिर जाएंगी। <laughs> नहीं पिंकी, मैं तुम्हारी तरह डरपोक थोड़ी ना हूँ, मैं तो जोर से झूलूंगी। अरे वाह, कितना अच्छा लग रहा है। आप सही कह रही हैं भाभी, बहुत ही अच्छा लग रहा है ये। अरे वाह, चलिए चाची अब आप उतरिए ना। अरे नहीं स्वीटी, मुझे भी नहीं उतरना, थोड़ा और झूलने दो ना। अरे भाभी क्या कर रही हैं, आराम से झूलिए ना। अरे हाँ मैं क्या करूं। अरे पिंकी तुम ये क्या कर रही हो, मैं भी गिरने वाली थी। सॉरी भाभी, मुझे माफ कर दीजिए, गलती से लग गया। अरे लगता है लोगों को बहुत ही मजा आ रहा है, अब नहीं उतरेंगी, अब मैं क्या करूं। अरे पिंकी जी चलिए उतरिए ना, मुझे भी झूलना है, जल्दी उतरिए। अरे पिंकी जी उतरिए ना, सुनाई नहीं दे रहा क्या, मुझे भी झूलना है।
अरे हाँ हाँ सिद्धार्थ जी उतरते हैं, रुक जाइए थोड़ा सा। <laughs> इनको तो सब्र ही नहीं हो रहा है। चलिए भाभी, हम कब से झूल रहे हैं, चलिए उतर जाते हैं। बच्चे फिर से जिद करने लगे हैं झूलने के लिए, चलो उतरते हैं। चलो मम्मी जैसे उतरेंगी मैं जल्दी से बैठ जाऊंगी झूले पे, नहीं तो मुझे मौका नहीं मिलेगा। मम्मी अब आप उतर जाइए ना, कितना झूलेंगी, जल्दी उतरिए, मुझे भी झूलना है। आप दोनों तो बच्ची बन गई हो। तुम सही कह रही हो स्वीटी, तुम्हारी चाची और मम्मी तो उतरने का नाम ही नहीं ले रही हैं, हम बच्चों को तो भूल ही गई, अब हम क्या करें। रुक जाओ मैं जाके उतारती हूँ।
चलो चलो, यहाँ बैठने से काम नहीं बनेगा, मैं भी जाके उतारता हूँ सबको, तभी मुझे मौका मिलेगा झूला झूलने के लिए। पिंकी जी उतरिए, मैं आ रहा हूँ बैठने के लिए।
और फिर यहाँ पर सिद्धार्थ बच्चों को बिठाकर झूलने लगता है।
अरे वाह, सब लोग सही बोल रहे थे, झूला झूलने में तो बहुत ही मजा आता है।
अरे अंकल थोड़ा आराम से झूलिए ना, बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है।
अरे क्या बच्चों, तुम लोग तो बहुत ही ज्यादा डरपोक हो। अरे भाई मैंने तुम सबको बहुत ही अच्छे से पकड़ा हुआ है, ऐसे कैसे गिर जाओगे। ये
देखिए ना भाभी, सिद्धार्थ जी तो बहुत ही मजे कर रहे हैं, लगता वो नहीं उतरेंगे।
वैसे भाभी चलिए हम चलते हैं प्रीति के घर, कितना दिन हो गया नहीं गए हैं, चलिए घूम कर आते हैं, क्या बोलती हैं आप? अब यहाँ तो हमारी दाल बिल्कुल भी नहीं गलेगी, नहीं उतरेंगे ये सब। चलिए ना भाभी। हाँ हाँ ठीक है पिंकी, चलो चलते हैं, मेरा भी बहुत ही मन कर रहा है। अरे हाँ तो चलिए चलते हैं ना, आप किस बात का इंतजार करिए, चलो चलते हैं। और फिर यहाँ पर काजल और पिंकी चले जाते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.